How to convert days into years. As you know, 1 year equal to 365 days. हमें यहाँ कन्वर्ट करना है Days ko year में। First of all, year is a big unit. Year यहाँ पर बिग यूनिट है and day, day is a small unit. Clear? हमें कन्वर्ट करना है Days ko year में, Days into year. ठीक, डे स्मॉल है, स्मॉल को कन्वर्ट करना है हमें बिग में, स्मॉल को बिग में कन्वर्ट करना है। जब भी स्मॉल को बिग में कन्वर्ट करना हो तो हम क्या करते हैं, हम करते हैं डिवाइड। अब डिवाइड किससे करते हैं? डिवाइड करते हैं हम 365 से। 365 से डिवाइड करेंगे। स्मॉल को कन्वर्ट करना है बिग में, बिग यहाँ पर क्या है? ईयर, साथ में हम लगाएँगे ईयर। क्लियर? ऐसे अगर हमें बिग टू स्मॉल कन्वर्ट करना हो, बिग टू स्मॉल कन्वर्ट करना हो, तब हम क्या करेंगे? मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई किससे करेंगे? 365 से। अब स्मॉल यहाँ पर क्या है? डे, तो साथ में हम डे लगाएँगे। क्लियर? अब फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें 730 Days, 730 Days इसको कन्वर्ट करना है हमने years में। फर्स्ट हम लिखेंगे Days को कन्वर्ट करना है Days into years. ठीक, day is a small unit, small and year big. Small को बिग में कन्वर्ट करना है तो क्या करते हैं हम? डिवाइड करते हैं। तो सिंपल यहाँ पर हम करेंगे डिवाइड 365। ठीक, स्मॉल को करना है बिग में, बिग यहाँ पर क्या है? ईयर, साथ में हम लगा देंगे ईयर। ठीक, तो क्वेश्चन था हमारे पास 730 डिवाइड बाय 365 ईयर। क्लियर? अब 730 को डिवाइड कर लेते हैं हम 365 से, तो 730 डिवाइड बाय 365, तो 2 पे कट हो जाएगा, 730 आ जाएगा। तो 730 Days किसके इक्वल है? 2 years. ठीक, this will be answer. Clear? अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है हमारे पास 17,000 Days. यहाँ पर हमें कन्वर्ट करना है Days ko year में, days into year. Day is small and year is big, small to big division, divide by 365। Big में कन्वर्ट करना है, बिग है ईयर, साथ में ईयर लगाएँगे। क्लियर? अब 17,000 डिवाइड बाय 365 ईयर, क्लियर? अब इसको डिवाइड कर लेंगे हम सेवनटीन थाउजेंड को थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव से। Seventeen thousand divide by three hundred sixty five, three hundred sixty five first four पे कट होगा ये, तो आएगा मल्टीप्लाई करके one four six zero, zero minus zero zero, ten minus six four, six minus four two, ऊपर से ज़ीरो कैरी लेंगे तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड। अब ये जाएगा three hundred sixty five six जा मल्टीप्लाई करके आएगा zero nine one two, zero ten minus nine one, three minus one two, तो फोर्टी सिक्स इसमें क्वोशेंट है, टू हंड्रेड टेन रिमाइंडर है, तो फोर्टी सिक्स इसमें क्या आ गए year, forty six is year and two hundred ten day. Clear? अब इसको लिखेंगे हम forty six years two hundred ten days, this will be answer. I hope दोनों क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गए हैं। तो नेक्स्ट सेशन में करेंगे नेक्स्ट टॉपिक।